प्यारे दोस्तों नमस्कार और एक बार आपका पुनः स्वागत है आपके अपने YouTube channel RANA SIRCLASSES में। और आज हम बात करने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन के आदर्शवादी दृष्टिकोण की। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के दो मुख्य दृष्टिकोण हैं, एक है आदर्शवादी दृष्टिकोण, एक है यथार्थवादी दृष्टिकोण। तो जो आदर्शवादी दृष्टिकोण है उसके अंतर्गत विचारकों ने क्या बातें कही है उस पर हम बात करेंगे। आदर्शवादी दृष्टिकोण की विभिन्न विद्वानों ने या विभिन्न जो विचारक हैं उन्होंने क्या आलोचनाएँ की है उस पर भी हम बात करेंगे। और अंतर्राष्ट्रीय रा, राजनीति में आदर्शवादी दृष्टिकोण को अब क्यों पढ़ाया जाता है, उसका क्या महत्व है, क्यों उसका अध्ययन किया जाता है, इस पे भी हम बात करेंगे। तो आइए करते हैं अपने वीडियो को प्रारंभ। वीडियो को प्रारंभ करने से पूर्व आप लोगों से एक बार निवेदन है कि आप लोग अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल के सब्सक्राइब बटन को अवश्य हिट कर लें ताकि आप लोगों को राजनीति विज्ञान की ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो मिल सके सबसे पहले। तो चलिए, सबसे पहले जब हम उपागम की बात कर रहे हैं या दृष्टिकोण की बात कर रहे हैं और सिद्धांत की बात कर रहे हैं तो एक प्रश्न उठता है कि आखिर उपागम, दृष्टिकोण और सिद्धांत है क्या? उका उपागम अथवा दृष्टिकोण जो है उसको हम एक हिसाब से नजरिया, दृष्टिकोण यानी कि दृष्टि से जो कोण बन रहा है उसे कहा जाएगा दृष्टिकोण, यानी कि नजरिया। आपका नजरिया क्या है देखने का। और जो सिद्धांत होता है वो दृष्टिकोण के एक स्टेप आगे की बात होती है। जब आप किसी दृष्टिकोण से किसी वस्तु को देखते हैं और उससे कुछ निष्कर्ष निकलते हैं और वो निष्कर्ष प्रत्येक परिस्थिति में एक ही समान रहते हैं, तो तब जाकर बनता है सिद्धांत। जैसे two S two plus O two को मिला दिया जाए तो एक टू एस टू ओ बनता है जिसको कि हम जल कहते हैं। तो इस प्रकार यह एक सिद्धांत बन गया। जब भी हम दो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स मिलाएँगे तो हमको जल क्या है रिजल्ट के रूप में मिलेगा। चाहे हम कि पृथ्वी के किसी भी कोने पर इस प्रक्रिया, इस जो ये सिद्धांत है इसको लागू करें, यह क्या है सेम रिजल्ट देगा। तो अब हम बात करते हैं आगे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन के उपागम जो हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति या अंतर्राष्ट्रीय संबंध में अध्ययन के लिए उपागम अथवा दृष्टिकोण क्या है बहुत सारे प्रचलित हैं और सिद्धांत निर्माण की प्रक्रिया के लिए प्रयत्न वर्तमान में भी किए जा रहे हैं और जब से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति विषय अस्तित्व में आया है तब से भी किए जा रहे हैं।
और इसी कारण अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में दृष्टिकोण या उपागम या सिद्धांत से अभिप्राय समझना आवश्यक हो जाता है। इसलिए मैंने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में उपागम, दृष्टिकोण और सिद्धांत यह आपको समझाया। अब अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विचार विमर्श के लिए प्रश्न और आधार सामग्री लेने या छोड़ने का जो निर्णय किया जाता है, उसके आधार पर ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में दृष्टिकोणों का निर्माण किया जाता है। यानी कि किसी भी घटना के अध्ययन के लिए अनेक दृष्टिकोण उपागम हो सकते हैं और किसी एक दृष्टिकोण के अध्ययनकर्ता सब तथ्यों को अपने ही परिप्रेक्ष्य या नजरिए से देखते हैं और घटना के बारे में वह विचार करते हैं तथा उस घटना की व्याख्या भी उसी दृष्टि से करते हैं। यानी कि किसी भी घटना की व्याख्या करने के लिए क्या है, एक ही घटना की व्याख्या के लिए विभिन्न नजरिए हो सकते हैं और उसी के आधार पर क्या है, सिद्धांत निर्मित किए जाते हैं। अब और दृष्टिकोण का जो अगला चरण होता है उसे सिद्धांत कहा जाता है। जब दृष्टिकोण का कार्य विचाराधीन विषय के बारे में समस्या और आधार सामग्री के चुनाव से आगे आता है, तब दृष्टिकोण सिद्धांत का रूप ले लेता है। कुछ लोग सिद्धांत शब्द का प्रयोग किसी विवेचन या दृष्टिकोण के लिए करते हैं, जबकि कुछ लोग इसे व्याख्या की चरम परिणति कहकर पुकारते हैं। तो इससे स्पष्ट हो गया कि दृष्टिकोण किसे कहते हैं और सिद्धांत किसे कह जाते हैं। किसी भी विज्ञान के नियमों की व्याख्या ही सिद्धांत है। सिद्धांत वे तर्कसंगत अनुमान हैं जो किसी भी घटना के मूल कारणों की विवेचना करते हैं। सिद्धांत से विषय या वस्तु, वस्तु की व्याख्या करने का प्रयत्न किया जाता है। वस्तुतः सिद्धांत का स्वरूप दृष्टिकोण से निर्धारित होता है और दोनों को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता। यानी कि सिद्धांत और दृष्टिकोण जो है वस्तु से संबंधित होते हैं और दोनों ही एक दूसरे से भी संबंधित होते हैं, यानी कि इन दोनों को अलग नहीं किया सकता। दृष्टिकोण के पश्चात सिद्धांत का निर्माण होना क्या है, मतलब होना ही होना है। उसके पश्चात अब अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो उपागम है उनके आधार पर कुछ सिद्धांत बनाए गए हैं। तो हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो जो उपागम है उनको भी देख लेते हैं और उसके आधार पर कुछ सिद्धांत निर्माण है उनको भी देख लेते हैं। जैसे दार्शनिक आधार पर आदर्शवादी और यथार्थवादी दृष्टिकोण या उपागम है। दार्शनिक रूप से देखें तो हम हंस जय मार्गंथाओं का यथार्थवादी सिद्धांत हमको देखने को मिलता है और मार्टन कॉपलान का व्यवस्था सिद्धांत हमें देखने को मिलता है।
वैज्ञानिकता के आधार पर परंपरावादी, व्यवहारवादी या आधुनिक दृष्टिकोण हमको देखने को मिलता है। और यहाँ खेल या क्रीड़ा सिद्धांत, निर्णय परक सिद्धांत, संतुलन का सिद्धांत, संचार का सिद्धांत, सौदेबाजी का सिद्धांत, ये कुछ सिद्धांत हमको देखने को मिलते हैं। और आर्थिक व्यवस्था के आधार पर उदारवादी, लोकतांत्रिक तथा मार्क्सवादी दृष्टिकोण या उपागम, तो ये कुछ उपागम है और जबकि ये कुछ सिद्धांत हैं। तो अब स्पष्ट हो गया होगा कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सिद्धांत क्या है और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में उपागम या दृष्टिकोण क्या है। मेरा ख्याल है अब आपको स्पष्ट हो गया होगा। अब जो आदर्शवादी उपागम या दृष्टिकोण है उसको देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति या अंतर्राष्ट्रीय संबंध के बारे में जो दृष्टिकोणों की भिन्नता पाई जाती है, इसका मुख्य कारण है अंतर्राष्ट्रीय वास्तविकता के बारे में विद्वानों का भिन्न दृष्टिकोण अपनाया जाना। अंतर्राष्ट्रीय वास्तविकता को आदर्शवादी एक दृष्टिकोण से देखते हैं और जबकि जो यथार्थवादी हैं वो बिल्कुल भिन्न या अलग दृष्टिकोण से देखते हैं। और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अब ये देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो प्रमुख तत्व हैं जैसे राष्ट्रीय हित, विवाद, शक्ति, सहयोग, तो इनके आधार पर ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का आदर्शवादी और यथार्थवादी सिद्धांत निर्धारित होता है। जो विद्वान राष्ट्रीय हित की प्राप्ति के लिए सहयोग पर बल देते हैं वे आदर्शवादी दृष्टिकोण के समर्थक हैं, और जो विद्वान राष्ट्रीय हित की प्राप्ति के लिए शक्ति या संघर्ष पर बल देते हैं वो यथार्थवादी दृष्टिकोण के समर्थक हैं। हम केवल यहाँ पे आदर्शवादी दृष्टिकोण को देखेंगे। तो आदर्शवादी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के विवादों को हल करने के लिए शक्ति के स्थान पर सहयोग पर बल देते हैं, मैंने जैसे पहले भी बताया। और जो आदर्शवादी विचार है उसका जन्म जो है लगभग 18वीं शताब्दी में माना जाता है, सत्रह सौ पचानबे के आसपास। और आमतौर पर यह माना जाता है कि अमेरिका की जो क्रांति हुई और फ्रांस की जो क्रांतियां हुई उसकी प्रेरणा स्रोत में कहीं ना कहीं आदर्शवादी सिद्धांत क्या है, कहीं ना कहीं उसके प्रेरणा स्रोत में रहा है। तो कॉन्डरसेट एक विद्वान हुए हैं, उन्होंने सत्रह सौ पचानबे में एक अवधारणा रखी या एक विश्व व्यवस्था की कल्पना की जिसमें ना युद्ध के लिए कोई स्थान था, ना विषमता के लिए और ना ही अत्याचार के लिए। तो सबसे पहले उन्होंने यह विश्वास प्रकट किया कि मनुष्य अपनी बुद्धि, शिक्षा और विज्ञान के उपयोग से इतनी उन्नति कर लेगा कि भारी, भावी जो मानव समाज है वो हिंसा, हत्या, अनेकता, सत्ता लोलुपता और शक्ति के लिए जो संघर्ष है, ये भावना व्यक्ति के भीतर से क्या है, सदा के लिए लुप्त हो जाएगी। और क्यों, किसके माध्यम से? व्यक्ति अपनी शिक्षा के माध्यम से कहीं ना कहीं ऐसी अवस्था पर पहुंच जाएगा, कॉन्डरसेट महोदय का मानना था। तो इन, इनके विचार से ही आदर्शवाद सिद्धांत का प्रारंभ माना जाता है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के जो ये उपागम है, आदर्शवादी उपागम, उसकी विशेषताओं को देखें अगर, तो आदर्शवाद भविष्य के ऐसे अंतर्राष्ट्रीय समाज की तस्वीर तस्वीर पेश करता है जो शक्ति राजनीति, अनैतिकता और हिंसा से क्या है, सर्वथा मुक्त हो। यानी कि अहिंसा पर, नैतिकता पर क्या है, कहीं ना कहीं आदर्शवाद बल देता है। आदर्शवादियों का मानना है कि राजनीति में क्या होना चाहिए, इससे उनका संबंध है। यानी कि क्या हो रहा है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इससे उनका कोई संबंध नहीं, बल्कि क्या होना चाहिए, यानी कि कल्पना लोक में कहीं ना कहीं आदर्शवादी रहते हैं। तो तीसरी विशेषता है, आदर्शवादी चिंतक इन प्रश्नों पर विचार करते हैं कि विश्व में न्याय और शांति कैसे स्थापित की जा सकती है, यानी कि विश्व में न्याय की स्थापना कैसे हो और संपूर्ण विश्व में शांति की स्थापना कैसे हो, इस पर कहीं ना कहीं उनका जोर रहता है। युद्ध अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की सबसे बुरी अवस्था है और युद्ध के उन्मूलन को, युद्ध का मतलब कैसे युद्ध को रोका जाए या युद्ध को बिल्कुल विश्व से समाप्त कर दिया जाए, इस पर वो अपने विचार व्यक्त करते रहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग किस प्रकार विकसित हो सकता है, शक्तिशाली राज्यों द्वारा शक्तिहीन राज्यों का शोषण किस प्रकार समाप्त किया जा सकता है, तो ये कुछ ना ये कुछ क्या है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो आदर्शवादी दृष्टिकोण है उनके विचार विचारणीय बिंदु होते हैं। अब जो ये आदर्शवादी विचारक हैं, उन्होंने क्योंकि यथार्थवादी मानते हैं कि युद्ध क्या है, असंभावी है, यानी कि युद्ध होना ही होना है। रियल में आप कितनी भी शांति की बात कर लें, किंतु युद्ध होना है। तो जो आदर्शवादी हैं वो युद्ध को रोकने के लिए तीन मार्ग बताते हैं, कौन-कौन से हैं। पहला है, राष्ट्र परंपरागत शक्ति आधारित नीतियों के स्थान पर मूल्य आधारित या नैतिक नीतियों का अनुसरण करें, यानी कि राष्ट्र शक्ति के आधार पर अपनी नीतियों का निर्धारण न करे, मतलब कितनी शक्ति उसके पास है उस आधार पर अपने व्यवहार को न करे, बल्कि जो उसके मूल्य हैं, जो उसकी अच्छाइयाँ हैं, जो उसके नैतिक मूल्य हैं, उनके आधार पर दूसरे देशों के साथ संबंध स्थापित करे तो कहीं ना कहीं युद्ध से बचा जा सकता है। दूसरा उनका मानना है, लोकतंत्र विरोधी सर्वाधिकारवादी ताकतों की समाप्ति के लिए यथासंभव प्रयास करे। तो क्योंकि जो ये आदर्शवादी थे उसमें जो प्रारंभिक विचारक हैं वो कहीं ना कहीं पश्चिमी पाश्चात्य विचारक रहे हैं और लोकतंत्र समर्थक रहे हैं, तो इसलिए उन्होंने जो दूसरे साम्यवादी या सर्वाधिकारवादी व्यवस्था है उसको उसके उसको समाप्त करने की बात कही है और लोकतंत्र को संपूर्ण विश्व में स्थापित करने की बात की है। और ये उन्होंने अपना दूसरा तरीका बताया है जिससे कि युद्ध से बचा जा सकता है। और तीसरा है, विश्व सरकार की स्थापना के लिए प्रयास करें जिससे शक्ति राजनीति ही समाप्त हो जाए, यानी कि राष्ट्र आपस में शक्ति के लिए संघर्ष करते हैं और जब संपूर्ण विश्व में एक सरकार होगी तो राष्ट्र शक्ति के लिए संघर्ष करना ही क्या कर देंगे, बंद कर देंगे। तो कहीं ना कहीं ये एक काल्पनिक बात सी लगती है, किंतु जो आदर्शवादी हैं उन्होंने ये तीन उपाय बताए हैं युद्धों को समाप्त करने के लिए। तो और वैसे भी इन जो ये तीन उपाय बताए हैं इनको यथार्थ में धरातल पर उतारना संभव नहीं है। और संयुक्त राष्ट्र संघ जिन आदर्शों को लेकर स्थापित हुआ है उनको व्यवहार में साकार करना आज की परिस्थिति में तो संभव नहीं लगता। तो कहीं ना कहीं ये इसके आलोचना है। अब हम आलोचना देखेंगे आदर्शवादियों की किन किसने किस प्रकार आलोचना की है। तो आदर्शवादियों की सबसे अधिक आलोचना जो की है वो यथार्थवादियों ने की है और उन्होंने किन किन तर्कों के आधार पर की है उन्हें देख लेते हैं। तो पहला, आदर्शवादी व्यवस्था तभी संभव हो सकती है जब सभी राज्य पारस्परिक संबंधों में बल और सैनिक शक्ति के प्रयोग का परित्याग कर दे, इसके स्थान पर नैतिक सिद्धांत का पालन करें। किंतु या निकट तो क्या सुदूर भविष्य में भी संभव नहीं लगता कि राष्ट्र क्या है अपनी सैन्य शक्ति को त्याग दें, सेना को बढ़ना बढ़ाएँ, शक्ति को ना बढ़ाएँ और उसके स्थान पर नैतिकता पर जोर दे राष्ट्र। ऐसा तो कहीं ना कहीं संभव नहीं है कि राष्ट्र बोले कि मैं सत्यवादी हूँ और मैं बिल्कुल किसी पे भी क्या है युद्ध नहीं करूँगा और कोई दूसरा राष्ट्र भी मुझ पर युद्ध नहीं करेगा। या तो ऐसा तो सिर्फ नैतिकता में हो सकता है, किंतु व्यवहार में ऐसा संभव नहीं है। दूसरी जो आलोचना की है वह है आदर्शवादी व्यवस्था लाने के लिए उग्र सैनिकवादी, हिंसक शक्तियों का पूरा दमन और विरोध किया जाना चाहिए, जो क्या है अव्यवहारिक है। यानी कि सैनिकवाद, हिंसक शक्तियों का पूरा दमन और विरोध किया जाना चाहिए, यानी कि सैनिकवाद को बढ़ावा नहीं देना चाहिए, सैनिकवाद को समाप्त कर देना चाहिए। हिंसक शक्तियाँ जो है उनका पूरा का पूरा दमन कर दिया ना जाना, जाना चाहिए, ऐसा आदर्शवादी मानते हैं। किंतु कहीं ना कहीं यह भी क्या है अव्यवहारिक। अव्यवहारिक यानी कि वास्तविक धरातल पर ऐसा संभव नहीं है। और तीसरे इसकी जो आलोचना की गई है वो है राज्यों से यह कल्पना करना कि वो नैतिक सिद्धांतों के पालन करें, ये आशा रखना कहीं ना कहीं क्या है एक कल्पना शून्य है। और इसके अतिरिक्त आलोचना इस आधार पर भी की जाती है कि विश्व सरकार का जो ये सपना देखते हैं आदर्शवादी, कहीं ना कहीं उसे विश्व धरातल पर उतारना संभव नहीं है, जिस प्रकार का आदर्शवादी विश्व सरकार की बात करते हैं। तो ये इसकी आलोचनाएँ थी।
अब निष्कर्ष रूप में हम देख सकते हैं कि आदर्शवादी का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय न्याय का विकास करना है, जरूर है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का आदर्शवादी दृष्टिकोण राजनीतिक नैतिकता, अंतर्राष्ट्रीय लोकमत, विश्व संवाद और विश्व सरकार के आदर्श के साथ बधा है। तो आदर्शवादी शांति और न्यायपूर्ण विश्व व्यवस्था में विश्वास करता है, एक विश्व सरकार की स्थापना द्वारा शक्ति की राजनीति को समाप्त करना चाहता है। इसके अलावा आदर्शवादी दृष्टिकोण के जो प्रमुख समर्थक हैं इनको ध्यान रखिएगा, Woodrow Wilson, Immanuel Kant, T H Green, David Hale, Bertrand Russell, Arnold Toynbee, ये जो आदर्शवादी सिद्धांत के, इसके अलावा हचिसन भी इसके क्या है, एक समर्थक रहे हैं आदर्शवाद के। और आदर्शवाद की जो सबसे बड़ी उपयोगिता रही है वह है इनका दृष्टिकोण वसुधैव कुटुंबकम, अर्थात पूरा संसार एक परिवार है। तो ये निष्कर्ष जो है कहीं ना कहीं इसका आदर्शवाद के महत्व के रूप में भी देख दिया, देखा जा सकता है। तो मुझे आशा और उम्मीद है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो आदर्शवादी दृष्टिकोण है इसके सांगोपांग से आप परिचित हुए होंगे और कहीं ना कहीं ये वीडियो आपके लिए लाभदायक रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य करें, अपने मित्रों में शेयर अवश्य करें। हमसे जुड़े रहने के लिए आप लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।